सम्मान किसे मिलता है इसका एक सरल सा जवाब है जो दुरलब हो इसलिए बदलती हुई परिस्थितियों में भी सोने का सम्मान बचा हुआ है व्यक्तियों के साथ भी ऐसा ही है यदि आप लगातार नजर आएं हमेशा इर्दगिर्द रहें तो तमाम उप्योगिताओं के बावजूद आपकी पूछ कम होती जाएगी उचाई पर पहुँचने वाला हर व्यक्ति इस नियम पर चलता है भले ही वह ओड़ी गई व्यस्तता के आढ़ में ऐसा करे यह बात जीवन के हर एक पहलू में देखी जा सकती है किसी के घर बार बार जाने पर सम्वान घटने की आशंका होती है ना प्रेमी प्रेमीका का मिलना जब तक कम होता है आकर्षन बना रहता है, लेकिन बहुत मिलने जुल्ले पर आकर्षन कम होने लगता है। इसलिए कभी-कभी गायब हो जाना भी अवश्यक है। बाजार में किसी चीज की कमी पढ़ जाए तो उसकी कीमत बढ़ जाती है। बशरते वैवस्तु काम की हो। घर की मुर्गी दाल बराबर जैसी कहावतें सुलबदा के संदर्ब में ही बनी है। विख्यात चित्रकार पाबलो पिकासो लोगों से मिलने जुलने से परहेज करते थे। वो कहते थे कि जितनी अधिक खोज के बाद सामने वाला मिले समझ ये वह उतना ही मूल लिवान है। लेकिन यह जानना भी ज़रूरी है कि कब गायब होना है और कितनी देर के लिए गायब होना है। सितारों के साथ अकसर ऐसा होता है कि ज्यादा दिन तक दूर रहे तो जनता उन्हें भूलने लगती है। इसलिए सोशल मीडिया हो या असल जिन्दगी अतिक करने से बचें, बीच बीच में अवकाश लेते रहें, अपनी कमी महसूस होने दें, और फिर नई उर्जा के साथ वापसी करें, पाबलो पिकासो ही नहीं, कई महान लोग ऐसा करते थे.